Raag narendra की रचना करने के पीछे अ, एकमेव ऐसा कारण मैं मानती हूँ कि पंतप्रधान Narendra Modi जी के प्रति मेरे मन में बसा अतीव सम्मान और स्नेह। कई सालों के बाद भारत ने, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी आ, मेरा मत है कि भारत ने ऐसा नेता पाया कि जिसका व्यक्तित्व देखकर अ, हाथ अपने आप जुड़ जाते हैं, ऐसा मुझे लगता है। अ, उनको मेरा अ, हर वक्त सादर अभिमा अभिवादन ही रहेगा। अ, सादगी से परिपूर्ण, अपरिग्रहशील होने वाले मोदी जी कभी भी हम देखते हैं तो प्रसन्न होते हैं, सुव्यवस्थित होते हैं, दैदीप्यमान दिखते हैं। उनके वचन में आश्वासन और चाल में एक विश्वास दिखता है। अ, देशभक्ति तो है ही, उनके रगों में दौड़ती रहती है। अ, आ, आ, हम लोग देखते हैं, रिश्तेदार होते हैं जैसे उनके भी होंगे, लेकिन वे कभी अपने रिश्तेदारों में घिरे नहीं दिखते अपने आप को, कभी नहीं। अ, मुझे अ, मैंने जो देखा है उनको टीवी पे और उनकी बातें न्यूज़पेपर्स में सुनिए, तो कोई रिश्तेदार में घेर घेर के बैठे हैं ऐसा तो कभी मुझे अ, नहीं दिखा। और कभी छुट्टी नहीं लेते <laughs> और कार्य रहते <laughs> रहते हैं, और क्या बोलना चाहिए और कब शांत रहना चाहिए, और ये अ, ये स- अ, हर समस्या का समाधान निश्चित करना है, यह उनसे बेहतर कौन जाने, ऐसा मुझे लगता है। और ऐसा ऐसा है कि राजकारण जो है, राजनीति है, दो पार्टियाँ रहती ही है। ऐसा है, मोदी जी किसको पसंद है किसको ना पसंद है, लेकिन मुझे तो बहुत पसंद है उ- ये इसके कारण के वजह से। और अ, ऐसे उनके स्वभाव में एक अनोखी मिठास मुझे लगती है। अ, कोई भी काम करने में उनका अ, स्वार्थ नहीं मुझे दिखता। और अ, अ, ऐसे ए- श्रेष्ठ नेता मैं उनको मानती हूँ। तो ऐसा मुझे लगा कि उनके लिए अ, कुछ मुझे करना चाहिए। तो ऐसे ही अब मैं राग करने के लिए बैठी हूँ, अब क्या होए, क्या क्या है, ये है क्या ते अ, वो राग के अ, ले क्या, वो ये ये राग को लूँ, ऐसा नहीं हुआ। एक दिन ऐसा हुआ कि ये तीनों राग मिलके, सरस्वती, जनसमोहिनी अ, और झिंझोटी, ये तीन राग में ऐसे ही मैं बैठी थी और वो ट्यून हो गया। और इसीलिए उसका राग भी मैंने अ, नाम भी मैंने Raag narendra ही रखा है।